ईश्वर सत्य है, अतः ईश्वर प्राप्ति का मार्ग यह है कि मन, वाणी और कर्म से सत्य का पालन किया जाए। राम नाम का स्मरण यदि हृदय से किया जाए तो उससे अवश्य ही आत्म साक्षात्कार होगा। आत्म साक्षात्कार का अर्थ है सत्य का साक्षात्कार। ईश्वर और उसका विधान एक ही है। यह विधान ही ईश्वर है। उसमें आरोपित कोई गुण मात्र गुण ही नहीं है। ईश्वर स्वयं गुण रूप है। वह सत्य है, वह प्रेम है, रित है और मानव मस्तिष्क उसके लिए अन्य जितने भी नामों की कल्पना कर सकता है, ईश्वर वह सब कुछ है। अटल विधान को कोई भी नहीं बदल सकता। वह जिस रीति से काम करता है उसमें स्वयं ईश्वर भी कभी हस्तक्षेप नहीं करता, कारण कि ईश्वर और उसका विधान एक ही है। किंतु मुझे यह स्वीकार करना चाहिए कि उस नियम को या उन नियमों को हम पूरी तरह से नहीं जानते, और जो चीज़ हमें विपत्ति सी लगती है वह वैसी इसलिए लगती है कि हम विश्व नियमों को भली भांति नहीं जानते। जब से इस सृष्टि की रचना हुई है तब से जगत के सभी मानव, जिसमें बुद्धिमान और मूर्ख दोनों ही शामिल हैं, इस धारणा को लेकर चले हैं कि यदि हम हैं तो ईश्वर भी है, और यदि ईश्वर नहीं है तो हम भी नहीं हैं। और चूंकि ईश्वर में विश्वास मानव जाति के अस्तित्व के साथ जुड़ा है, इसीलिए ईश्वर के तथ्य को सूर्य के अस्तित्व के तथ्य से भी अधिक निश्चित तथ्य के रूप में माना जाता है। ईश्वर पर इसी जीवंत आस्था ने जीवन को विपुल गुत्थियों को सुलझाया है। इसने हमारे दुखों को कम किया है। यह विश्वास हमें जीवन काल में बल प्रदान करता है और मृत्यु के समय शांति प्रदान करता है। लेकिन सत्य की खोज ईश्वर की खोज है। सत्य ही ईश्वर है, क्योंकि सत्य है इसलिए ईश्वर भी है।